हम लोग एट नंबर देखते हैं क्वेश्चन। एट नंबर में दिया हुआ है two x plus three y equal to four और दूसरा इक्वेशन है x minus y plus three equal to में ज़ीरो। चलिए देखते हैं पहला वाला इक्वेशन लेते हैं, two x plus three y equal to में फोर। तो यहाँ से देखो टू एक्स इक्वल टू में क्या हो जाएगा, फोर माइनस थ्री वाई, यानी एक्स इक्वल टू में हो जाएगा four minus three y by two. यहाँ पुट करते हैं हम लोग वाई इक्वल टू ज़ीरो, ऐसा पुट करेंगे ताकि वैल्यू हमें क्या मिले, फ्रैक्शन वगैरह में नहीं है, है ना, कोई इंटीजर आ जाए। तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, फोर माइनस थ्री इंटू में ज़ीरो और वाई में टू, तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा आपका फोर बाई टू, यानी कि आपका टू हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब दूसरा हम लोग वैल्यू निकालते हैं। अगर आप पुट करते हैं y के प्लेस पर क्या पुट किया जाए, अब हम लोग पुट कर देते हैं टू, तो x इक्वल टू में हो जाएगा फोर माइनस थ्री इंटू में टू और बाई में टू, तो थ्री टू जा सिक्स, फोर में से सिक्स गया, माइनस का टू बाई टू कट के यहाँ माइनस वन आ गया। चलिए दूसरा वाला इक्वेशन लेते हैं, x minus y plus three equal to zero. देखो मैं चार्ट बनाना भूल गया, पहले मैं इसका एक चार्ट बना लेता हूँ, साथ में चलेंगे ना तो ठीक रहेगा इस तरह से। चलिए ध्यान से देखो, ठीक है, एक्स वाई, हमने y का जीरो पुट किया तो x का टू आया है, फिर हमने y का टू पुट किया है तो x का माइनस का वन आया है। यहाँ देखिए दूसरे वाले इक्वेशन के लिए, तो x इक्वल टू में यहाँ पे क्या हो जाएगा, y माइनस थ्री हो जाएगा, ये माइनस वाला प्लस में, प्लस वाला इधर आके माइनस में, तो पुट करोगे अगर y इक्वल टू में जीरो तो x इक्वल टू हो जाएगा जीरो माइनस थ्री यानी कि माइनस का थ्री। अगर आप पुट करोगे y इक्वल टू में वन तो x इक्वल टू हो जाएगा वन माइनस थ्री यानी कि माइनस का टू। चलिए हम लोग इसके लिए भी यहाँ पर एक चार्ट बना लेते हैं, ठीक है। चलो देखो ध्यान से देखो, चलिए x y, y zero put कर रहे हैं तो x का माइनस थ्री आ रहा है, y वन पुट कर रहे हैं तो x का माइनस का टू आ रहा है। चलिए भाई अब इसका हम लोग यहाँ पर ग्राफ बनाते हैं। चलो तो हम लोग यहाँ पर इस पर x एक्सिस ले लेते हैं यहाँ, ठीक है, और यहाँ ले लेते हैं y एक्सिस। ध्यान से देखिए एक्स एक्सिस वाई एक्सिस हो गया। यहाँ लिख देते हैं x, यहाँ पर आपका x डैश वाई और यहाँ हो जाएगा आपका y dash. One two three four काफ़ी है, फोर तक भी, फाइव हमने खींच दिया, one two three four five, इधर minus one minus two minus three minus का four minus one minus two minus three, काफ़ी है। चलो देखो ना, x का टू वाई का जीरो, तो x का टू वाई का जीरो कहाँ हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा। दूसरा है आपका x का माइनस वन वाई का टू, x का माइनस वन वाई का टू, माइनस वन टू, तो इन दोनों से होकर जाने वाले लाइंस की बात, लाइन की बात करें तो वो इस तरह से होगा आपका, इसी तरह से ना जाएगा, ध्यान से देखिए, इसी तरह से जाएगा हमारा लाइन। हमारे पास इक्वेशन इसका दिया हुआ है, इसका इक्वेशन भी हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, two x plus three y equal to four, ठीक है। चलिए two x plus three y equal to में फोर, ठीक है। अच्छा दूसरा देखिए x minus y plus three equal to zero, तो इसका यहाँ पे चार्ट है, एक्स का माइनस थ्री वाई का जीरो, माइनस थ्री जीरो। अच्छा दूसरा है एक्स का माइनस टू वाई का वन, एक्स का माइनस टू वाई का वन, माइनस टू वन। तो इन दोनों से होकर जाने वाले लाइन की बात करें तो कुछ इस तरह से जाएगा, इसी तरह न जाएगा जी। चलिए यही हो जाएगा। तो दोनों लाइन जहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे तो इंटरसेक्ट करें यहाँ पे, तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट माइनस वन और वाई टू है, तो एक्स का वैल्यू माइनस का वन हो जाएगा और वाई का वैल्यू टू हो जाएगा। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन।